है गाइस, आज के इस video में मैं आपको बताऊंगा कि आप ओनली 35,000 जो है इन्वेस्टमेंट करके कैसे अपना एक मोबाइल शॉप जो है चला सकते हो या फिर स्टार्टअप कर सकते हो। तो गाइस इस video को प्लीज़ आप एंड तक देखते रहना। इस video के आखिर में यानी एंड में मैं आपको ऐसे कुछ ज्ञान देने वाला हूं जो कि आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो सकता है। तो चलिए गाइस शुरू करते हैं आज का इंटरेस्टिंग video को। गाइस सबसे पहले आप ये मेरा जो बजट है इसको देख के बिल्कुल भी मत चौंकिएगा, क्योंकि मोबाइल शॉप में जितने भी सारे चीज़ों का ज़रूरत पड़ता है वो सारे के सारे चीज़ जो है इन ओनली 35,000 में आपके आ जाएंगे। किस किन चीज़ों में जो है कितना इन्वेस्टमेंट करना है उसका मैं टोटल लिस्ट आपको दिखा दूंगा, तो प्लीज़ आप एंड तक इस video को देखते रहना। गाइस सबसे पहले मैं आपको बता दूँ कि आपका जो दुकान है यानी आपका जो शॉप है वो आपको लेना होगा। अलग अलग एरिया में अलग अलग जगहों में जो है उस दुकान का अलग अलग रेट होता है। तो मैं वो दुकान का दुकान को छोड़ के बाकी जो सामान है और उसका जो इंटीरियर जो डेकोरेट है उसको मैं इस video में जो है आपको बताने वाला हूं। तो गाइस सबसे पहले जो बात आता है वो है काउंटर के लेके। आपका आपने मान लिया आपने दुकान ले लिया, आपका एक घर है, ठीक है। तो उसके बाद में सबसे पहला जो आपको वहाँ पे डालना होगा एक काउंटर डालना होगा जहाँ पे आप बैठ के सारा काम जो है कर सकते हो। गाइस उसके लिए आपको जो है टेन के यानी दस हज़ार रुपये के अंडर में आपको एक काउंटर बनाना पड़ेगा और दस हज़ार रुपये में बहुत ही अच्छा काउंटर जो है आपके लिए बन के आ जाएगा गाइस। उसी के बाद में आपको जो छत है यानी जो दुकान का जो छत है उसको किस तरीके से डिजाइन करना है वो मैं आपको बता दूं। तो यहाँ पे सबसे पहले आपका जो छत है यानी मान लीजिए आपका छत इतना दूर का है, ठीक है, तो इतने से इतना दूर में आपको ब्लैक पेंट करना है, ठीक है। उसने इतने में आपको ब्लैक पेंट करना है और उसी के नीचे में जितने जहाँ पे ब्लैक पेंट एंड होता है वहाँ पे आपको जो बल्ब है वो लगाना है। उससे क्या होगा कि आपका जो दुकान का जो डेकोरेट है यानी आपके अंदर से भी कोई आपका दुकान को देखेगा तो बिल्कुल भी आपको नेक्स्ट लेवल का फील आएगा उसको और एक बड़ा दुकान का जो है जैसा लगेगा उसको। यहाँ पे कुछ फोटोज़ वगैरह आप देख सकते हो। इस टाइप से आपको जो है बनाना है। बहुत ही ज़्यादा कम खर्चे में ये हो जाता है और आपको कोई भी सीलिंग फुटिंग वगैरह करने का बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं पड़ेगा। इसके लिए मेरा जो बजट है वो टू के है यानी दो हज़ार रुपये में आपको जो है ये सारा काम करना है और बड़े ही आराम से ये हो जाएगा। आपका एक ब्लैक पेंट जो है लगाना है और उसी के नीचे आपको जो है बल्ब लगाना है कुछ इस तरह से। गाइस उसके बाद में आपके दुकान के लिए सबसे ज़्यादा जो ज़रूरी चीज़ है वो है वॉल को डेकोरेट करना, यानी आपका जो वॉल है जो दीवार है उसको किस तरीके से आपको लगाना है कि बहुत ही ज़्यादा कम बजट में आपका जो सारा सामान है वहाँ पे फिट आ जा आ सके। तो यहाँ पे मैंने ये जो चूज़ किया है, यहाँ पे कुछ आप इमेज वगैरह देख सकते हो। इस टाइप से आपको जो है सारा काम करना है। और यहाँ पे ये जो वॉल डेकोरेट जो चीज़ है इसको आप फ्लिपकार्ट वगैरह से, अमेजोन फ्लिपकार्ट से बड़े ही आराम से मंगा सकते हो। और यहाँ पर आपको इसमें जो है फाइव थाउजेंड इन्वेस्ट करना है, बड़े ही आराम से ये हो जाएगा। और यहाँ पे जो वुडन का यूज होता है ये लगभग 10 साल तक बड़े ही आराम से आपका टिक जाएगा। जैसे आप आपका दुकान जो है ग्रो होने लग जाएगा उसी के बाद में आप इसे चेंज भी कर सकते हो। बट ये जो सामान मैं आपको दिखा रहा हूँ इसको आप अपने दुकान में इंप्लीमेंट करोगे तो आपका सामान तो अच्छे से रहेगा ही, बट आपका दुकान का जो नेक्स्ट लेवल लुक भी आ जाएगा। उसी के बाद में आपको एक मूविंग चेयर जो है लेना है, जो कि ऑफिसर टाइप का दिखता है, इस टाइप का एक चेयर जो है लेना है, वो लगभग तीन हज़ार रुपये में आपको बड़े ही आराम से मिल जाएगा। गाइस उसके बाद में आपको जो है कुछ सामान की ज़रूरत पड़ेगा, जैसे कि ईयरफोन, हेडफोन, चार्जर वगैरह हो गया। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं ईयरफोन के बारे में, तो आप किसी भी होलसेल में जाके जो है अपने ईयरफोन वगैरह का पता कर सकते हो और वहाँ पे आप लगभग तीस से फिफ्टी रुपीज़ के यानी तीस से पचास रुपये के अंडर में जितने भी सारे ईयरफोन आते हैं उन सारे चीज़ों को जो है उन ईयरफोन को ले सकते हो। यहाँ पे आप सबसे पहले जो है पचास पीस यानी फिफ्टी पीस जो है ईयरफोन ले लीजिए फिफ्टी रुपीज़ का, और उसे आप अपने दुकान में इम्प्लीमेंट कर दीजिए। आपका कितना भी बड़ा दुकान हो, आपके पास में अगर फिफ्टी पीस ईयरफोन है अलग अलग टाइप का आप लीजिएगा और तो आपका दुकान जो है बहुत ही ज़्यादा भर जाएगा और इसमें आपको जो है ट्वेंटी फाइव हंड्रेड रुपीज़ लग जाएगा। उसी के बाद में आप जो है कुछ हेडफोन वगैरह या फिर ब्लूटूथ हेडफोन एक दो पीस आप रख लीजिए, क्योंकि सबसे पहले जब आप दुकान स्टार्ट करेंगे तो वहाँ पे आपको कुछ ज़्यादा सामान रखने का बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। आप अपना मार्केट को पहले समझिए, उसी के बाद में आप सामान वगैरह लेके आइएगा। उसी के बाद में आते हैं चार्जर के बारे में। तो चार्जर में आपको सारे के सारे टाइप का चार्जर जो है रखना है, यानी छोटे से छोटे फ़ोन से लेके बड़े से बड़े फ़ोन का सारा का सारा चार्जर जो है आपको रखना है। और इसमें आपको चार हज़ार रुपये का ज़रूरत पड़ेगा और चार हज़ार रुपये के अंडर में आपको सारे मोबाइल के सारे फ़ोन के सारे कार वगैरह के सारे के सारे चार्जर आपको मिल जाएंगे होलसेल रेट में। तो गाइस उसी के बाद में आपको जाना होगा बैक कवर सेक्शन में। तो आप अपने मार्केट के हिसाब से सबसे पहले आप अपना मार्केट को देख लीजिए कि आपके मार्केट में जो है किस टाइप का फ़ोन ज़्यादातर चल रहे हैं और उसी के हिसाब से आप अपना मार्केट से जो है सौ पीस कवर बैक कवर आप उठा लीजिए। उसमें जो है आपको दो हज़ार रुपये का ज़रूरत पड़ेगा और आप तीस रुपये से लेकर सौ रुपये के बीच में जो कवर वगैरह आते हैं होलसेल रेट में उस कवर को उठाइएगा अपने दुकान में बेचने के लिए। उसी के बाद में आता है टेम्पर ग्लास सेक्शन का। तो यहाँ पे आप इंपॉर्टेंट बात ये ध्यान रखिए कि आपके दुकान में सारे के सारे फ़ोन का जो टेम्पर्ड ग्लास है वो होना चाहिए, क्योंकि टेम्पर्ड ग्लास में जो है बहुत ही ज़्यादा प्रॉफिट मिलता है। और उसके बारे में आप डिटेल वीडियो चाहते हो तो आई बटन में क्लिक कीजिए, मैं पहले ही डिटेल वीडियो बना चुका हूँ तो वहाँ पर आप देख सकते हो। तो यहाँ पे आप टेम्पर्ड ग्लास में जो है दो हज़ार रुपये इन्वेस्ट कीजिएगा। टेम्पर्ड ग्लास में जो है काफ़ी बढ़िया प्रॉफिट मिलता है और दो हज़ार रुपये में आपको जो है सारे के सारे फ़ोन का टेम्पर्ड ग्लास जो है मिल जाएंगे। उसी के बाद में आते हैं जो छोटे मोटे एसेसरीज होते हैं, जैसे कि ओटीजी केबल हो गया या फिर जो डेटा केबल हो गया या फिर डाटा सिंकिंग केबल वगैरह हो गया, जो छोटे छोटे एसेसरीज आते हैं वहाँ पे आपको जो है तीन हज़ार रुपये इन्वेस्टमेंट करना है। और वहाँ पे तीन हज़ार रुपये में सारे के सारे छोटे छोटे जो एसेसरीज आते हैं वो बिल्कुल भी हो जाएगा। उसी के बाद में एक हज़ार रुपये आपको बचेगा। वहाँ पे आपको क्या करना है, एक हज़ार रुपये का आप जब ओपनिंग करोगे वहाँ पे आप कुछ मिठाई वगैरह जो है अपने कस्टमर को या फिर जो आसपास के जो लोग होते हैं आपके मार्केट में जितने भी सारे लोग होते हैं वहाँ पे एक हज़ार रुपये का जो मिठाई वगैरह है आप बांट के अपना दुकान का थोड़ा सा प्रमोशन जो है कर सकते हो। तो यहाँ पे जितने सारे चीज़ों के मैंने बारे में मैंने आपको बताया वो सारे के सारे लिस्ट मैंने भी आपको दिखा दिया। तो यहाँ पे 35,000 रुपीज़ में आपको जो है आपका दुकान को स्टार्ट करना है। आप अपने दुकान को स्टार्ट करते टाइम सबसे पहले आप अपने मार्केट को थोड़ा सा समझिएगा, आपके मार्केट का जो बजट है वो कितना है। यानी आप अगर छोटे मोटे कुछ टाउन वगैरह में अगर अपना शॉप जो है खोल रहे हो या फिर गाँव में शॉप वगैरह खोल रहे हो तो आप सबसे पहले अपना मार्केट को थोड़ा सा समझिए, क्योंकि आपका अगर मार्केट छोटा होगा और आप बड़े बड़े कंपनी के यानी बड़े बड़े ब्रांडेड चीज़ों को हाई रेट में बेचोगे तो आपका दुकान जो है बिल्कुल भी डूब जाएगा। तो सबसे पहले आप अपने मार्केट को समझिए, उसी के बाद में उसी प्राइस के हिसाब से आप सामान वगैरह अपने दुकान में रखिएगा तो काफ़ी बढ़िया आपका ग्रोथ होगा। सबसे पहले आप ये ध्यान रखिएगा कि आप दुकान जैसे ही स्टार्ट करोगे आपका जो है धड़ाधड़ दुकान चलने लग जाएगा, ऐसा कभी भी मत सोचना, क्योंकि धीरे धीरे आपको कस्टमर बनाना है और आप ही का कस्टमर आपके पास आए, इस टाइप से आपको जो है उनके साथ में एक बॉन्ड बनाना है, एक रिलेशन बनाना है और उसी के बाद में धीरे धीरे करके आप अपने दुकान में सामान भरते जाइएगा और आपका दुकान जो है बहुत ही ज़्यादा ग्रो हो जाएगा। और सबसे पहले दुकान के स्टार्टिंग में आपको कोई भी मोबाइल फ़ोन वगैरह बेचने का बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, क्योंकि जब एक नया नया शॉप जो है स्टार्ट होता है तो वहाँ पे लोगों को ट्रस्ट करना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है। तो कुछ दिन के बाद में जैसे आपका दुकान में थोड़ा सा कस्टमर बन जाए, उसके बाद में आप अपने दुकान में जो है सारे के सारे फ़ोन वगैरह स्मार्टफोन वगैरह बेच सकते हो बड़े ही आराम से। तो गाइस उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आया होगा और कुछ सवाल या फिर सुझाव हो तो नीचे कमेंट कीजिए। वीडियो को एंड तक देखने के लिए धन्यवाद guys, thank for watching, thank you.